Hello everyone, welcome back to my channel और मैं हूं आपकी दोस्त सुनीता। तो दोस्तों आज मैं आपके साथ एक ऐसा फेशियल शेयर करने वाली हूं जो कि आपकी स्किन को एकदम से लाइट और ब्राइट कर देगा। ये जो फेशियल है सभी स्किन टाइप वाले कर सकते हैं। ये जो फेशियल मैं करने जा रही हूँ ये करने वाली हूँ दूध से। तो दूध हम सबको पता है कितना ज़्यादा अच्छा होता है हमारी स्किन के लिए, हमारी हेल्थ के लिए। तो दोस्तों दूध में होता है लैक्टिक एसिड जो हमारी स्किन के दाग धब्बों को दूर करने में हेल्प करता है, स्किन को देता है ग्लो इफेक्ट और स्किन को लाइट और ब्राइट करने में बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। हमारी स्किन का रंग भी साफ होता है धीरे धीरे। तो दोस्तों अगर आप ये फेशियल को वीक में एक बार करोगे तो खुद आपको इसका रिजल्ट मिलेगा। जब हम पार्लर में जाके कोई भी फेशियल करवाते हैं तो उस फेशियल को हमें मंथ में एक बार ही करवाना चाहिए, बट जो घर के हम फेशियल करते हैं उसको आप वीक में एक बार आराम से कर सकते हैं, क्योंकि इनमें कुछ भी साइड इफेक्ट नहीं है, कुछ भी केमिकल नहीं है, ऑल चीज़ें नेचुरल है जो कि आपको कभी भी नुकसान नहीं देगी, बल्कि बहुत ही ज़्यादा आपकी स्किन को साफ कर देगी। पर अगर इनमें से कोई भी चीज़ आप फर्स्ट टाइम अपने फेस के ऊपर यूज़ कर रहे हैं तो प्लीज़ उसको पहले पैच टेस्ट कीजिए, उसके बाद ही अपने फेस के ऊपर लगाइएगा, क्योंकि सभी चीज़ें सभी को सूट नहीं करती है। तो पैच टेस्ट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो चलिए देख लेते हैं कि इस फेशियल को मैं कैसे करती हूँ। पर इस फेशियल को करने से पहले दोस्तों अगर आप मुझे फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल बटन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मैं जब भी वीडियो डालूं आपको उसका नोटिफिकेशन मिल पाए। और अगर आपने ऑलरेडी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया तो thanks a lot. Please इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपका कोई भी सजेशन है कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा और कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक देना मत भूलेगा। आपके कमेंट्स पढ़ने से मुझे मिलता है मोटिवेशन और भी अच्छे अच्छे वीडियो लेकर आने का। तो चलिए बहुत बातें होगी तो जल्दी से दूध के फेशियल को करते हैं और अपनी स्किन को करते हैं एकदम से गोरा चिट्टा। तो चलिए लेट्स गेट स्टार्टेड।
तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम करेंगे क्लींजिंग। तो क्लींजिंग के लिए आपको लेना है थोड़ा सा कच्चा दूध, उसमें आप थोड़ा सा नींबू का रस डाल लीजिए। नींबू का रस डालने से क्या होगा कि जो भी इसका लैक्टिक एसिड होगा वो एक्टिवेट हो जाएगा और हमारी स्किन के दाग धब्बों को दूर करेगा, स्किन को एकदम से साफ रखेगा। तो दो मिनट अच्छी तरह से अपने फेस के ऊपर मसाज करनी है। तो ये क्लींजिंग आप रोज़ भी यूज़ करेंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा। उसके बाद इसको वेट वाइप से मैं इसको अच्छी तरह से साफ़ कर लूँगी। हर स्टेप करने से आपकी स्किन निखरती जाएगी। तो अभी बनाते हैं स्क्रब। तो स्क्रब के लिए आपको लेना है वन टेबल स्पून राइस फ्लावर का और उसमें थोड़ा सा दूध ऐड करना है, कच्चा दूध। दोनों चीज़ों को मिक्स कर लेना है तो आपका बहुत ही ज़्यादा अच्छा स्क्रब बन जाएगा। जो राइस होता है वो हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा ब्राइट करता है, रंग को गोरा करता है और स्किन में जो एजिंग के साइन आ जाते हैं उसको डिले करता है। जो कोरियन ब्यूटी होती है वो बहुत ही ज़्यादा राइस को अपनी हर एक क्रीम में, हर एक डीआईवाई में यूज़ करती है, उनकी स्किन बहुत ही ज़्यादा ब्राइट करती है।
तो इस स्क्रब को वीक में आप दो बार ज़रूर कीजिए। बहुत ही इजी है बनाना, सिर्फ राइस फ्लावर लेना है आपको, उसमें कच्चा दूध डालना है और कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन है तो आप इसमें विटामिन ई ऑयल का एक कैप्सूल डाल सकते हैं। दो मिनट अच्छी तरह से मसाज करने के बाद इसको आप धो लीजिए। तो यहाँ पे मैंने वाइप से इसको अच्छी तरह से साफ़ कर लिया था। उसके बाद हम बनाएंगे मसाज। तो मसाज के लिए आपको लेना है हनी। हनी हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। इसमें कच्चा दूध ऐड करना है। दोनों चीज़ों को मिक्स करके आपको पाँच से छः मिनट बहुत ही अच्छे से मसाज करनी है। मसाज करने से ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, जिससे हमारी स्किन के ऊपर बहुत ही अच्छा सा ग्लो आता है। एंटी एजिंग मसाज मैंने आपके साथ शेयर की हुई है, उस वीडियो का लिंक आप को मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगी, आप ज़रूर देखिएगा। उसको यूज़ करने से आपके चेहरे के ऊपर बहुत अच्छा सा ग्लो आएगा। तो वो मसाज सभी को करनी चाहिए अगर आप चाहते हैं रिंकल फ्री स्किन। तो इसके बाद हम बनाएंगे पैक। तो पैक बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है। आपको लेना है चंदन पाउडर, इसमें कच्चा दूध ऐड करना है। दोनों ही बहुत ही अच्छे होते हैं स्किन को लाइट और ब्राइट करने में, दाग धब्बों को दूर करने में। तो इसकी जो खुशबू है ना वो तो बहुत ही अमेजिंग है, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फेस पर अच्छी तरह से आप लगा लीजिए। लगाने के बाद इसको जब ड्राई हो जाए 80%, उसके बाद इसको आप वाइप आउट कर लीजिए। तो यहाँ पे मैं आपको करके दिखा रही हूँ। अभी एक स्टेप और करना है, अभी जाइएगा मत। तो इस तरह से वीक में एक बार करने से आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। जो क्लिनजिंग है वो आप रोज़ कीजिए और जो स्क्रब है वो आप वीक में दो बार करोगे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो इसके बाद आपको कोई भी जो आप क्रीम यूज़ करते हैं वो आप लगा लीजिए। कोई भी मॉइस्चराइज़र नहीं है तो एलोवेरा जेल लगा लीजिए। तो इस तरह से इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।